हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, RSMSSB board के द्वारा आयोजित होने वाली LDC परीक्षा, सीईटी एग्जाम, छात्रावास अधीक्षक एग्जाम के लिए साइंस और मैथमेटिक्स की क्लासेस कंटिन्यूअसली लेकर के आ रहा हूं। और आप सभी लोग इन क्लासेस को इतना प्यार दे रहे हैं, उसके लिए मैं आप सभी लोगों का दिल से धन्यवाद ज्ञापित करता हूं। साथ ही साथ ये राजस्थान एकेडमी का जो परिवार है वो लगातार आगे बढ़ता जा रहा है और आज 30,800 से ज्यादा विद्यार्थियों का ये परिवार हो चुका है। उसके लिए मैं आप सभी लोगों को हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं और बहुत-बहुत धन्यवाद ज्ञापित करता हूं। इसी के साथ में हम लोग लगातार जैसे जैसे आगे बढ़ते जा रहे हैं वैसे ही हमारे सिलेबस के पाठ्यक्रम के टॉपिक्स भी पूरे होते जा रहे हैं। आपने देखा होगा कि हमने पहले साइंस के अंदर फिजिक्स, केमिस्ट्री और आपके स्पेस टेक्नोलॉजी वाले पोर्शन को कंप्लीट किया और फिर बायोलॉजी का पोर्शन अभी चल रहा है। ऐसे ही मैथमेटिक्स के अंदर आज हमारी क्लास नंबर 20 के अंदर, इससे पहले की 19 क्लासेस जो है वो हमारे यूट्यूब चैनल पर प्लेलिस्ट के अंदर कंप्लीटली अवेलेबल है और सीक्वेंस वाइज अवेलेबल है, जिसके अंदर हमने पहले गुणनखंड, बहुपद के गुणनखंड वाला जो टॉपिक है आपका द्वितीय नंबर पर, उसे पूरा किया था। और अब हम पढ़ रहे हैं हमारे geometry वाले पोर्शन को, जिसके अंदर पहले हमने समझा कि एक बिंदु के द्वारा निर्मित जो रेखा है और उस पर बनने वाले जो कोण है उनके बारे में और उससे रिलेटेड जितने भी पीवाईक्यूज थे जो इंपॉर्टेंट थे, जो आ चुके थे, वो मैं आप लोगों को पीछे की क्लास में कंप्लीट करवा चुका हूं। और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को यह तरीका पसंद आया होगा कि पहले हम एक बार थ्योरेटिकल पोर्शन को पूरा करें, उसके बाद में एक साथ हम जो है पीवाईक्यूज करें, यानी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस करें। आज मैं आप लोगों के लिए उसी के आगे का टॉपिक है, आपने देखा होगा सिलेबस के अंदर सरल रेखीय आकृतियां और उसके बाद में है त्रिभुजों की सर्वांग क्षमता। तो आज अपन बात करने वाले हैं पहले सरल रेखीय आकृति के पॉइंट ऑफ व्यू से हम त्रिभुज के बारे में पूरी जानकारी लेंगे, उसके बाद में त्रिभुज की सर्वांग क्षमता कॉन्ग्रुएंसी के बारे में अपन बात करेंगे। ठीक है, अब आपका जो है गणित का बेड़ा पार होगा, वो भी प्रवीण सर के साथ में। आप लोगों का प्यार इसी तरह बना रहना चाहिए ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले और आप लोगों को मैं निरंतर इसी प्रकार से निःशुल्क जो है पढ़ाने का प्रयास कर सकूं। चलिए आज की क्लास को करते हैं शुरू। और ये उम्मीद है और ये वादा है आपसे मुझे कि आप लोग जब ये एक बार पूरी क्लास पढ़ लोगे उसके बाद geometry का किसी भी एग्जाम के लिए आपको टॉपिक पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये मैं आपसे वादा कर सकता हूं और ये आप मेरे से उम्मीद रख सकते हैं। ठीक है, चलिए टॉपिक डालेंगे त्रिभुज।
आज तक आपने नाम सुना होगा इसका, लेकिन पढ़ा आज की तरह नहीं होगा। देखिएगा, त्रिभुज का मतलब क्या होता है? अगर हम इसे हिंदी के अनुसार इसका अगर हम शब्द विच्छेद करते हैं तो त्रि प्लस भुज आता है। क्या आता है? त्रि प्लस भुज। और त्रि का मतलब होता है तीन। क्या होता है? तीन। ठीक है, थोड़ी सी मैं आपको हिंदी भी पढ़ाऊंगा जो आगे आपके काम आएगी। और भुज का मतलब होता है आपकी भुजाएं, और भुजाओं का मतलब है हाथ। यानी बेसिकली गणित के अंदर ऐसी एक आकृति जिसके पास में तीन भुजाएं हो, उसे हम क्या कहते हैं? त्रिभुज कहते हैं। ठीक है, समझ में आ गई बात? तो गणित के अनुसार एक ऐसी आकृति जिसके पास कितनी भुजाएं? तीन भुजाएं हो, उसे हम क्या कहते हैं? त्रिभुज कहते हैं। अब त्रिभुज की अपन डेफिनेशन अगर देखें या त्रिभुज का निर्माण करने की सोचें तो इसका निर्माण कुछ इस प्रकार से होता है कि हम तीन बिंदु लेते हैं। कितने? तीन बिंदु। एक, ये तो बिंदु की जगह बिंदा हो गया था। तो हमने क्या लिया? तीन बिंदु लिए। कितने बिंदु लिए? तीन बिंदु लिए। और कंडीशन ये होती है कि ये तीनों के तीनों बिंदु असरेखीय होने चाहिए। सर असरेखीय का मतलब क्या है? असरेखीय का मतलब है कि तीन बिंदु एक ही लाइन के अंदर नहीं होने चाहिए। ठीक है, तो हमने ऐसे तीन बिंदु लिए जो एक ही रेखा पर नहीं है बल्कि अलग-अलग है। अब अगर हम इन तीनों बिंदुओं में देखो, इन दो बिंदुओं को मिलाने से एक रेखा का निर्माण हुआ, ऐसे ही इन दो बिंदुओं को मिलाने से एक और रेखा का निर्माण हुआ, और बचे हुए दोनों बिंदुओं को मिलाने से एक और रेखा का निर्माण होगा। और इस प्रकार से जब ये तीनों रेखाएं आपस में मिलती हैं तो जो बनने वाली आकृति है, इस आकृति को ही हम त्रिभुज कहते हैं, जिसे इंग्लिश में ट्रायंगल कहते हैं। अब आप त्रिभुज अगर देखेंगे तो आपको हिंदी में समझ में आ जाएगा कि तीन भुजाएं, लेकिन इंग्लिश के अंदर जब इसे ट्रायंगल लिखा जाता है, क्या लिखा जाता है इंग्लिश के अंदर? ट्रायंगल। अभी इसका भी मीनिंग अपन समझते हैं। तो इंग्लिश के अंदर इसे लिखा जाता है ट्रायंगल बेसिकली। और ट्रायंगल के अंदर भी दो शब्द हैं, एक आपका है ट्री, टी आर आई, और एक आपका शब्द है एंगल। कौन सा शब्द है? एंगल। तो अब आप समझ गए होंगे सर यहां पर तो भुज का मतलब भुजाएं ले लिया, लेकिन एंगल का मतलब तो होता है कोण, और यहां पर ट्री का मतलब होता है तीन, तो तीन कोण, तो वो कैसे? हाँ, ये डाउट आ सकता है ना भाई इंग्लिश हिंदी मीडियम वालों को। देखो टेंशन नहीं लेना, हिंदी में तीन भुजाओं का मतलब है त्रिभुज, और जब इसे इंग्लिश में लिखा जाता है ट्रायंगल, तब भी ये त्रिभुज की ही बात कर रहा है, लेकिन कैसे वो मैं अभी आपको बताऊं उससे पहले आप लिख लीजिए इसको हिंदी में कि ये तीन है और एंगल का मतलब होता है कोण। अब सर यहां पर कोण कहां है? तो आप लोग ये बात जानते हो कि जब दो रेखाएं मिलती है तो उनका एक कोई ना कोई क्या होगा, प्रतिच्छेदी बिंदु होगा, और वहां पर जो गैप है उनके मध्य में जो अंतर होता है उसी को हम कोण कहते हैं। तो ये रहा ए कोण, ये रहा बी कोण, ये रहा सी कोण। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हिंदी में हम देखें तो तीन भुजाओं से घिरी हुई बंद आकृति को त्रिभुज कहते हैं। वहीं पर अगर इंग्लिश में बात करें तो ट्रायंगल का मीनिंग ये निकल कर आता है कि तीन कोणों से निर्मित आकृति या तीन कोणों से बंद, निर्मित बंद आकृति को हम क्या कहते हैं, त्रिभुज कहते हैं। और इसीलिए त्रिभुज को आप कहीं कहीं पर त्रिकोण भी पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? त्रिकोण भी पढ़ते होंगे। तो मुझे उम्मीद है कि अब आप हिंदी और इंग्लिश के जो शब्द है केवल उनका मीनिंग भी समझ गए होंगे। अगर आप ये समझ गए हैं तो त्रिभुज की डेफिनेशन भी लिख लीजिए। सर त्रिभुज की डेफिनेशन तो यही हुई ना कि तीन भुजाओं से घिरी हुई आकृति को हम त्रिभुज कहेंगे। हाँ यही हुई, लेकिन ये कैसे आती है वो भी लिख लो, है ना। ये भाई अपन ने देखो अभी बनाया ना, तीन बिंदु लेकर के जो असरेखीय थे उनसे मिलाया और आपस में बन गई भुजाएं, तो वो आप पूरा लिख लीजिए कि तीन, ये सब लिखना जरूरी है क्योंकि अगर हमें ये सीखना है तो हमारे लिए जरूरी है कि हम सभी चीजों को नोट डाउन करें। लिखेंगे तीन असरेखीय बिंदुओं, असरेखीय बिंदुओं से, बिंदुओं से दो दो, दो दो, देखो अपन ने दो दो बिंदु मिलाए थे, पहले ए और बी को मिलाया, फिर बी सी को मिलाया, फिर सी ए को मिलाया। तो बिंदुओं में से दो दो करो, से नहीं, में से दो दो, तीन असरेखीय बिंदुओं में से दो दो को मिलाने, दो दो को मिलाने से, दो दो को मिलाने से बने, बने तीन रेखाखंडों, तीन रेखाखंडों की, तीन रेखाखंडों के, सॉरी के, अब देखो थोड़ा बहुत है ना ये कीन केन ऐसा हो सकता है, रेखा, अरे रेखाखंडों के सम्मिलित, सम्मिलित यानी कलेक्टिव, कलेक्शन बेसिकली, ठीक है। तो रेखाखंडों के सम्मिलित या सम्मिलन, या सम्मिलन से, सम्मिलन से बनी बंद आकृति, बनी बंद आकृति, बनी बंद आकृति को त्रिभुज कहते हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर आज तक ऐसी डेफिनेशन तो हमने कहीं पढ़ी ही नहीं थी। हाँ तो इसमें क्या बड़ी बात है कि आपने सब पढ़ रखा है, वही थोड़ी पढ़ाऊंगा मैं, मैं अपनी तरफ से कुछ नई चीजें लेकर आऊंगा। तो ये है त्रिभुज की डेफिनेशन। त्रिभुज कैसा दिखेगा तो ऐसा दिखेगा। इसे त्रिभुज और त्रिकोण कैसे कहते हैं, ट्रायंगल और त्रिभुज में क्या अंतर है, ये सब चीजें आपके सामने होगी। अब आप इसे जो है एक बार अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए ताकि आप लोगों को मजा आ जाएगा। और फिर इसके बाद में मैं आगे बढ़ूंगा और आप लोगों को और भी अभी तो जो है छोटी छोटी चीजें, बिल्कुल बेसिक बेसिक चीजें आपके सामने रखने वाला हूं। लिखिए इसको एक बार जल्दी से, लिख लिया? चलो भाई, अब देखो हमने त्रिभुज बनाना तो सीख लिया, लेकिन इस त्रिभुज के अंदर हम कई बार पढ़ते हैं, हमें कई बार पढ़ाया जाता है कि ये शीर्ष है इसका, ये इसकी जो है भुजा है, ये जो है इसका कोण है, ये हमें पता ही नहीं होता कोण क्या है। तो शीर्ष किसे कहते हैं वो लिखेंगे। लिखिएगा, तीन बिंदुओं, तीन बिंदुओं को, तीन बिंदुओं को जिन्हें मिलाने, जिन्हें मिलाने से, मिलाने से एक त्रिभुज बनता है। तीन बिंदुओं को जिनसे मिलाने पर क्या बनता है, त्रिभुज बनता है। त्रिभुज के, त्रिभुज के क्या कहलाएंगे, तो त्रिभुज के शीर्ष बिंदु या शीर्ष बिंदु या शीर्ष, शीर्ष बिंदु या शीर्ष, जिसे अपन वर्टेक्स कहते हैं, वर्टाइसेस कहते हैं। क्या कहते हैं, शीर्ष कहते हैं। अब आपको ये भी डेफिनेशन में भी दिखा दूं, मतलब डायग्राम में भी दिखा दूंगा कि शीर्ष किसे कहते हैं, और याद इतना ही रखना है कि ये शीर्ष है। लेकिन डेफिनेशन इसलिए कि जब आप बाद में रिवाइज करो तो आप ये क्लियर कर सको कि शीर्ष है क्या। ठीक है, इसके बाद ये पहली डेफिनेशन हुई। दूसरा आप लिखेंगे इसके अंदर कि त्रिभुज के, पहली क्लास आज थ्योरेटिकल है ये पहले ही बता दूं, त्रिभुज के तीन रेखाखंडों, तीन रेखाखंडों, तीन रेखाखंडों को, रेखाखंडों को भुजा कहते हैं। तो जो तीन अलग अलग रेखाखंड थे उनको हम क्या कहते हैं? भुजा कहते हैं, साइड्स कहते हैं। ठीक है, नंबर तीन पर आप लिखेंगे कि त्रिभुज के, त्रिभुज के तीन, त्रिभुज के तीन रेखाखंडों, त्रिभुज के तीन रेखाखंडों से, रेखाखंडों से शीर्ष, शीर्ष का मतलब वर्टेक्सेस, ठीक है, तो शीर्ष बिंदुओं पर, शीर्ष बिंदुओं पर बने, बिंदुओं पर बने, शीर्ष बिंदुओं पर बने तीन कोणों, तीन कोणों को त्रिभुज के, त्रिभुज के कोण कहते हैं। क्या कहते हैं? त्रिभुज के कोण कहते हैं। अब आप एक ऐसा डायग्राम बना लीजिए जिसके अंदर ये सब आपको दिख जाएगा कि कौन कैसा दिखता है। ये ए बी सी मान लीजिए, त्रिभुज के नामकरण कर दिया, ये इसके तीनों कोण बना लिए। तो इसके अंदर जो ए बी सी है, यहां लिख रहा हूं देखो ब्रैकेट में, ए बी और सी है, ये तीनों इसके क्या कहलाएंगे? शीर्ष कहलाएंगे। ठीक है, इसकी भुजा कौन कहलाएगी? तो दो बिंदुओं को मिलाओ, ए बी, बी सी और ए सी, ये तीन इसकी क्या होगी? भुजाएं होगी। क्या होगी? भुजाएं होगी, साइड्स होगी। और आपके पास तीन इसके कोण होंगे जिन्हें अपन कोण ए बी, कोण बी सी ऐसे लिखेंगे। ठीक है, और इन्हीं तीनों कोणों को अपन ऐसे भी लिख सकते हैं पूरे पूरे नाम। अक्सर कोण लिखते समय हम ये गलती करते हैं कि हम जो है जैसे ए कोण को लिखना है हम इसमें से कैसे भी लिख देते हैं कि ए बी सी ले लो, बी सी ए ले लो, कुछ भी ले लो, क्या फर्क पड़ता है। ऐसे नहीं होता है। अगर आप ए कोण को पूरा नाम देना चाहते हैं तो ए कोण को नाम देते समय ये ध्यान रखें कि ए जो है वो बीच में आना चाहिए। जैसे ए कोण का अगर मैं साइड के साथ में यानी पूरा नाम लिखना चाहूं तो मैं लिखूंगा या तो बी ए सी, क्या लिखूंगा? ए कोण को मैं लिखूंगा बी ए सी। ऐसे ही कोण अगर बी को लिखना है तो मैं लिखूंगा ए बी सी, या ऐसे ही कोण सी को लिखना है तो मैं लिखूंगा बी सी ए।
अब ये जरूरी नहीं है कि आपका बी और सी इधर ही आएंगे, ए सी इधर ही आएंगे या बी ए इधर ही आएंगे। हाँ, आप इनको अल्टरनेट कर सकते हो, लेकिन बीच वाले जो है ए बी और सी वो एज इट इज रहेंगे। यानी आप इनको ये भी लिख सकते हो। ये सब आगे अपने सर्वांग क्षमता के अंदर काम आने वाला है। आप बी ए सी लिखना चाहो तो बहुत बढ़िया बात, अदरवाइज आप इसी को सी ए बी भी लिख सकते हो। ए हमेशा बीच में आएगा। ऐसे ही ए बी सी है तो आप इसको लिखना चाहो तो सी बी ए बी लिख सकते हो, और ऐसे ही बी सी ए है इसको आप ए सी बी भी लिख सकते हो। ठीक है, ये कोण लिखना भी हमें आना चाहिए, क्योंकि आधे से ज्यादा ऐसी जनता होती है जिसको कोण कैसे लिखे जाते हैं ये जानकारी भी नहीं होती है। क्यों? क्योंकि ये बहुत ही बेसिक लेवल की जानकारी होती है और हम जब पढ़ाते हैं तो ये मान लिया जाता है कि ये चीजें आती होगी, लेकिन मैं अब आपको पूरा बेसिक से पढ़ा रहा हूं, इसलिए ये सब चीजें समझा रहा हूं कि आप बी ए सी लिखो चाहे सी ए बी लिखो बराबर है, लेकिन बीच में जो ए है वो ए की जगह पर ही रहेगा। समझ में आ गई बात, क्लियर है? हाँ, तो ये आप लिख लीजिए। ऐसे ही देखो, जब आपने लिखा ना बी ए सी, तो बी ए सी का मतलब है कि बी ए और ए सी इन दोनों के बीच में आने वाला कोण। तो देख लो आपके, ये देखो बी ए सी का मतलब हो गया बी ए सी, तो बी ए और ए सी के बीच में कोण कौन सा है? ए, इसीलिए कोण ए को आप क्या लिख रहे हो? बी ए सी। ठीक है, तो ये होता है सिस्टम कोण लिखने का। जिन भुजाओं के मध्य कोण आ रहा होता है उन दोनों भुजाओं को लिखना जरूरी होता है। तो यहां पर इसीलिए हमने लिखा बी ए ए सी, बीच में कौन है? ए कोण। आप इसको नोट डाउन कर लीजिए, फिर मैं आपको जो है और भी छोटी छोटी सी ऐसी जानकारियां दूंगा जो आपके आगे क्वेश्चन सॉल्व करने में हमें हेल्प करेगी, सर्वांग क्षमता को समझने में आसानी करेगी। ठीक है, लिखिए, जल्दी लिखेंगे ठीक रहेगा। चलिए आगे बढ़े, प्रॉपर रिकॉर्डिंग हो रही है, कोई दिक्कत नहीं। आगे देखिए, अब हम बात करते हैं कि मान लीजिए हम वही डायग्राम वापस बना रहे हैं, यानी एक मिनट थोड़ा सा इधर बना देते हैं। ये मैंने मान लीजिए एक क्या बनाया है, त्रिभुज बना दिया है, जिसका नामकरण करा ए बी और सी। ठीक है, अब इसके अंदर मेरी इच्छा कर गई, क्योंकि देखो मानव की क्या है, जिज्ञासाएं बहुत होती है, इच्छाएं बहुत होती है, वो हर इच्छा को पूरी करना चाहता है। अब मैंने क्या करा कि मैंने एबीसी बनाना सीख लिया, लेकिन अब मैं चाहता हूं कि मैं और आगे बढ़ूं, और आगे बढ़ करके मैंने क्या किया कि इस बी सी भुजा को जो है थोड़ा सा आगे बढ़ाया। ऐसे ही मेरे जैसा एक और आ गया, उसने क्या करा, इस ए बी भुजा को आगे बढ़ा दिया। फिर एक और आया, उसने क्या करा, ए सी भुजा को आगे बढ़ाया। इसने बोला भाई जब दो जन आगे बढ़ चुके हो तो तीसरे भाई को भी आगे बढ़ा दो।
त्रिभुज में बेसिकली होता क्या, तीन भाई होते हैं बस, ठीक है। अब ये इस प्रकार का डायग्राम बन गया है ना। अब इस प्रकार का जब डायग्राम बनता है तो बेसिकली क्या हुआ है, अब देखो जहां एक कोण था वहां पर अब दो कोण हो गए। जैसे पहले ये केवल सी कोण था, पहले केवल ये बी कोण था, पहले ये केवल ए कोण था, लेकिन अब अगर आप देखोगे तो आपको एक और कोण नजर आएगा और वो कोण है ये वाला। ये देखो आया नजर, ये वाला बाहर जो बन रहा है कोण, ये देखो मान लो एक ये बनेगा, एक ऐसे ही ये बनेगा, क्योंकि एक लीनियर लाइन पर दो कोण बनते ही हैं, तो एक अंदर वाला एक बाहर वाला, ऐसे एक अंदर वाला और एक बाहर वाला। तो ये बेसिकली क्या बन गए अपने पास में, अब तीन एक्स्ट्रा कोण बन गए, जिनका नाम कर रहे हैं अपन इसको एक, इसको दो और इसको तीन, ठीक है। तो ये ऐसे बढ़ाया है आगे, इससे क्या हुआ, तीनों भुजाओं को जस्ट थोड़ा थोड़ा सा बढ़ाने पर तीन नए कोण निकल करके आ गए, एक, दो और तीन। ये तीन कोण अपने पास में अब नए आ गए हैं और ये जो नए कोण आए हैं, अब इससे क्या होगा, इससे भी नया ट्रेंड आ जाएगा, इससे भी एक नई चीज निकल कर आएगी। क्या, सबसे पहले तो हमें ये पता अब रखना है कि जो ए बी सी कोण है, यानी अंदर वाले ए बी और सी कोण, ये कहलाते हैं त्रिभुज के अंतः कोण। क्या कहलाते हैं, अंतः कोण। अंतः कोण मतलब अंदर बने हुए कोण। और कोण एक, कोण दो, कोण तीन, ये क्या कहलाएंगे, तो ये कहलाते हैं बहिष कोण। सर बहिष कोण का मतलब बाहरी कोण, बाहर की ओर बनने वाले कोण। समझ में आ गई बात। तो अंतः कोण यानी अंदर की ओर बने हुए कोण, जो कि है ए बी और सी, एक दो और तीन जो बाहर बने हैं वो वाले कोण बहिष कोण कहलाएंगे, ठीक है। ये अपने काम के हैं। अब इनकी जो है आप थ्योरी लिख लीजिए कि यदि ए बी सी जो अपने पास में त्रिभुज है, ठीक है, इसकी त्रिभुज ए बी सी की भुजाओं, इसकी क्या कर रहे हैं अपन, भुजाएं जो है उन भुजाओं को, भुजाओं को क्रमानुसार यानी क्रम के अनुसार सीक्वेंस में, भाई पहले ए बी को फिर बी सी को फिर सी, ऐसे सीक्वेंस में अपन ने तीनों को क्रमानुसार क्या करा, आगे बढ़ाया, ठीक है, आगे बढ़ाया। अब जब आपने इन तीनों को आगे बढ़ाया तो बढ़ाया जाए तो कुछ ना कुछ तो होगा ही, तो बढ़ाया जाए तो बढ़ी हुई भुजा, यानी जो आगे अपनी भुजा निकली है, देखो ये इतनी भुजा, उधर वो इतनी, ये इतनी, तो बढ़ी हुई भुजा, बढ़ी हुई भुजा क्या करती है, भुजा और इसके साथ में जो संलग्न भुजा थी भाई पहले से, जैसे ये ए सी भुजा है, इधर ये ए बी भुजा है, ये बी सी, जो पहले से भुजा है जो इनके साथ में संलग्नित थी, और अन्य संलग्न, क्या संलग्न, संलग्न का मतलब इसके साथ वाली है ना, संलग्न भुजा, संलग्न भुजा के बीच, के बीच बने, बीच बने कोण को, बीच बने कोण को, कोण को त्रिभुज का, त्रिभुज का बहिष्कोण, क्या बाहरी कोण यानी कि बहिष्कोण, त्रिभुज का बहिष्कोण कहते हैं। ठीक है, तो ये आपके बहिष्कोण की डेफिनेशन भी मैंने आपको लिखवा दी है और ये बहिष्कोण कैसे बनते हैं वो भी मैंने आपके सामने रख दिया है। अब आपको जब मैं आगे इनके रिलेटेड थ्योरम पढ़ाऊंगा कि एक बाहर का कोण और दो अंदर के कोणों का योग बराबर होता है, तब आपको समझ आएगा कि अच्छा ये अंतः कोण थे, ये बाह्य कोण है और इनका योग ऐसे बराबर होता है। हम क्या करते हैं, सीधे थ्योरम पर चले जाते हैं कि त्रिभुज के दो अंतः कोणों का योग एक बहिष्कोण के बराबर होता है। अब हमको यही नहीं पता दो अंतः कोण कौन से होते हैं, एक बहिष्कोण कौन सा होता है और आपस में बराबर कैसे हो गए फिर, है ना। तो पहले हमें ये तो पता हो बहिष्कोण होता क्या है, लिखिए इसको, फिर अपन आगे बढ़ते हैं और फिर अपन त्रिभुज का पहले जो है वर्गीकरण करेंगे, वो भी उसकी भुजाओं के आधार पर, यानी जो त्रिभुज के अंदर साइड्स होती है उनकी संख्याओं के आधार पर, भुजाओं की संख्या के आधार पर त्रिभुजों का वर्गीकरण करेंगे। समबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज और आपका विषमबाहु त्रिभुज। इसके बाद में कोणों के आधार पर न्यून कोण, अधिक कोण, इस प्रकार से अपन समकोण, ऐसे त्रिभुजों का वर्गीकरण करेंगे और उसके बाद में सर्वांग समता की तो बात आएगी। ठीक है, चलो लिखेंगे आगे नेक्स्ट। अब हम बात करते हैं, अब लिखेंगे भुजाओं के आधार पर त्रिभुजों का वर्गीकरण। भुजाओं के आधार, भुजाओं के आधार पर त्रिभुजों का वर्गीकरण, त्रिभुजों का वर्गीकरण। ठीक है, किसकी बात कर रहे हैं अपन, तो भुजाओं के आधार पर त्रिभुजों का वर्गीकरण की बात कर रहे हैं, जिसके अंदर अपन बात करेंगे तीन प्रकार के त्रिभुज की। पहला आ जाता है विषमबाहु त्रिभुज।
अब ये विषमबाहु त्रिभुज क्या होता है इसकी भी बात करेंगे। ऐसे ही दूसरा अपने पास में आ जाता है समद्विबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज, ठीक है। मैं कंपैरिजन के साथ इन तीनों को पढ़ाने वाला हूं। और तीसरा आ जाता है आपके पास समबाहु त्रिभुज। यह आपको अभी ऐसे समझ में आ जाएगा जैसे आपको दो प्लस दो अगर मैं पूछूं तो आप बता सकते हो कि चार, वैसे ही ये पूरा अभी समझ में आ जाएगा। अब देखो विषमबाहु त्रिभुज के अंदर आपको डायग्राम बनाना है ऐसा, ठीक है, और लिखना है एक्स वाई और जेड, ठीक है। ऐसे ही समद्विबाहु त्रिभुज के अंदर भी सेम डायग्राम बनाना है और लिखना है एक्स एक्स और इधर लिखना है वाई, ठीक है। ऐसे ही एक समबाहु त्रिभुज बनाना है सेम और उसमें लिखना है तीनों साइड्स को एक्स एक्स एक्स, बस और कुछ भी नहीं है, ठीक है। त्रिभुज का नामकरण कर दो, ए ये बी ये सी, ये इधर भी ए ये बी और ये सी, इधर भी ये ए ये बी और ये सी, ठीक है। अब देखिए इधर क्या करोगे तो इधर लिख लो कि ए बी नहीं है बराबर बी सी के, बी सी नहीं है बराबर ए सी के, बिल्कुल सही बात है। अभी ए सी का जमाना है और ए सी जो है वो बिल्कुल भी बी सी के बराबर नहीं है। इधर ए बी बराबर है ए सी के, ठीक है, लेकिन ये इधर बी सी जो है वो बराबर नहीं है। और इधर क्या है तो इधर है कि ए बी बराबर हो गया आपका भैया बी सी के और बी सी बराबर हो गया सी ए के, ठीक है। अब देखिए आप, सर ये क्या लिखवा रहे हो पता नहीं चल रहा। अरे भाई सीधी सी बात है कि मैंने बोला भुजाओं के आधार पर त्रिभुजों का वर्गीकरण, त्रिभुजों का वर्गीकरण करा तो तीन प्रकार मैंने आपको बता दिए। कितने प्रकार बता दिए? तीन प्रकार। कौन कौन से? विषमबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज और समबाहु त्रिभुज, ठीक है। अब इसके अंदर अगर आप देखोगे तो विषमबाहु त्रिभुज जो होता है उसके अंदर मैंने बोला कि आपके पास क्या होगा, तो एक मिनट ये रेड पेन ले लूं ताकि आपको भी अच्छे से दिखे। अब देखो ये है हमारे पास विषमबाहु त्रिभुज, जिसके अंदर देखो ए बी की वैल्यू है एक्स, बी सी की वैल्यू है वाई और ए सी की वैल्यू है जेड। इसका मतलब ए बी बराबर नहीं है बी सी बराबर नहीं है सी ए के। इसका मतलब तीनों साइड्स।
क्या होती है? अलग अलग माप की। तीनों की तीनों भुजाएं कैसी होगी? अलग अलग माप की। ठीक है, तीनों भुजाएं कैसी होगी? अलग अलग माप की। अगर बात करूं समद्विबाहु त्रिभुज की तो इसमें क्या होगा? दो भुजाएं, एक ए बी और एक ए सी, या फिर हो सकता है ए बी और बी सी, या हो सकता है ए सी और बी सी बराबर हो, ए बी बराबर नहीं हो। कोई भी दो भुजा क्या होगी? बराबर होगी। तो क्या लिखोगे? कोई भी दो भुजा, कोई भी दो भुजा क्या होगी? समान माप की, समान माप की। समझ में आ गई बात? और अगर मैं बात करूं समबाहु त्रिभुज की, तो समबाहु त्रिभुज का मतलब हो गया आपकी तीनों भुजाएं बराबर, तीनों भुजाएं कैसी होगी? समान माप की होगी, सेम वैल्यू होगी, समान माप की। समझ में आ गई बात? क्लियर है आप सभी लोगों को? तो भुजाओं के आधार पर हमने त्रिभुजों का वर्गीकरण किया, तीन भाग देखे, एक है विषमबाहु त्रिभुज, एक है समद्विबाहु त्रिभुज, एक है समबाहु त्रिभुज। सम विषमबाहु त्रिभुज के अंदर तीनों भुजाएं अलग अलग होती है, कोई भी भुजा बराबर नहीं होगी। समद्विबाहु त्रिभुज के अंदर कोई दो भुजाएं बराबर होती है, तीसरी भुजा बराबर नहीं होगी। और तीसरा है समबाहु त्रिभुज, जिसके अंदर तीनों भुजाएं समान होती है। अब अगर हम इनका शब्द विच्छेद करें, हिंदी के अनुसार देखें, तो विषम का मतलब हो गया अलग अलग, तो बाहु मतलब तो भुजा है, यानी अलग अलग भुजाएं हैं तो आपका विषम बाहु त्रिभुज। सम का मतलब होता है सम्मान और द्यु मतलब होता है दो और बाहु मतलब भुजा, तो समान दो भुजाएं वो आपका क्या हो जाएगा? समद्विबाहु त्रिभुज। और समबाहु समान भुजाएं, यानी कि तीनों भुजाएं जब समान है तो आप ऐसे त्रिभुज को कहते हैं समबाहु त्रिभुज। तो भुजाओं के आधार पर त्रिभुजों का वर्गीकरण किया तो तीन भाग आ गए, विषमबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज और समबाहु त्रिभुज। और तीनों त्रिभुजों की विशेषताएं समझ में आ गई होगी। आप इसका एक साथ स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं। ये पढ़ाया गया है किसके द्वारा? प्रवीण सर के द्वारा। भाई कोई यूज नहीं करे ना, इसलिए लिखना पड़ता है। और कहां पर पढ़ाया है तो ये सब पढ़ाया है मैंने rajasthan academy sirohi पर। ठीक है, कहां पर पढ़ाया है? rajasthan academy sirohi पर।
भाई स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप, आपको समस्या नहीं है, लेकिन कुछ लोग स्क्रीनशॉट लेकर के हमारे कंटेंट को यूज कर रहे हैं, ऐसी हमारे पास विद्यार्थियों के द्वारा शिकायत आई तो हमने जो है उसका अब ये समाधान निकाला है कि मैं जो भी चीज इंपॉर्टेंट होगी वहां पर ये लिख दूंगा, ताकि विद्यार्थी को जो है स्क्रीनशॉट शेयर करने में भी आसानी हो और साथ ही साथ कोई यूज भी नहीं करे। तो दोस्तों आप लोगों को आज जो है त्रिभुज के बारे में मेरे द्वारा बिल्कुल बेसिक जो जानकारियां थी वो दे दी गई है। अब हम कल पढ़ेंगे कोणों के आधार पर त्रिभुजों का वर्गीकरण, और फिर हम पढ़ेंगे त्रिभुज से रिलेटेड कोण और भुजाओं से संबंधित जितनी भी इसकी प्रमेय है उनको, और फिर जो चौथा लेक्चर आएगा वो आएगा त्रिभुज की सर्वांग क्षमता का, यानी कि त्रिभुज की कॉन्ग्रुएंसी से रिलेटेड आएगा। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग इस चीज को समझ गए होंगे और आप लोगों को आज का लेक्चर अच्छा लगा होगा। तो प्लीज कमेंट और शेयर करके जरूर बताएं। धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat। Love you all of you. Please take care, please share with your friends. जय हिंद, जय भारत।